नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक स्वागत है अभिनंदन। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे BSTC PTET exam के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चनों के बारे में, और वीडियो के अंत में पूछा जाएगा आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे। तो वीडियो पूरा वॉच करें, अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और लाइक कर दें। और यह वीडियो नंबर बावन है। इससे पहले हमने इक्यावन वीडियो अपलोड किए कर दिए गए हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट बनाई गई है bstc exam 2021 Jetharam Bhalundia के द्वारा, उसमें आप जाकर ये सारी वीडियो देख सकते हो। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शेरगढ़ का किला स्थित है। शेरगढ़ का किला स्थित है मित्रों, चार ऑप्शन है, जो ऑप्शन सही होगा उस ऑप्शन का जवाब आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में देते रहना। तो ये स्थित है मित्रों बारह में, इसका ऑप्शन सी राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गर्मियों के मौसम में सर्वाधिक धूल भरी आंधियाँ किस जिले में चलती है? तो मित्रों सर्वाधिक धूल भरी आंधियाँ किस जिले में चलती है? तो ये चलती है मित्रों श्री गंगानगर में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रणकपुर किस जिले में स्थित है? तो मित्रों रणकपुर स्थित है सिरोही जिले में, इसका ऑप्शन ए राइट है। रणकपुर में जैन मंदिर है मित्रों। क्वेश्चन नंबर चार, गोगा मेडी का संबंध किस लोक देवता से है? मित्रों किसका संबंध पूछा गया है? तो गोगा मेडी का संबंध पूछा गया। तो जल्दी से जल्दी इसका जवाब दीजिए। गोगा मेडी का संबंध गोगा जी से है, जहाँ गोगा जी की धड़मेड़ी स्थित है। तो गोगा मेडी पड़ती है नोहर हनुमानगढ़ में, और गोगा जी की शीश मेड़ी बात करें तो ये चूरू ददरेवा में स्थित है। तो इनका विशाल मेला गोगा नवमी को लगता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान का सबसे पहला साक्षर आदिवासी जिला है। तो इसमें पूछा गया है आदिवासी जिला, तो यह मित्रों डूंगरपुर जिला, इसका ऑप्शन बी राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मांदल किससे संबंधित है? ये मित्रों मांदल चीज है, यह क्या चीज है? तो यह है मित्रों वाद्य यंत्र एक प्रकार का, तो इसका ऑप्शन बी राइट है, मांदल वाद्य यंत्र है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक जिप्सम किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो ये जिप्सम जो खनिज है वो सर्वाधिक किस जिले में पाया जाता है राजस्थान के, या तो यह पाया जाता है नागौर में, इसका ऑप्शन ए राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
राजस्थान में व्यापारिक फसलों का सही क्रम है। जो व्यापारिक फसलें जो ज़्यादा व्यापार में उपयोग किया जाता है, दो फसल कौन सी कौन सी हैं? तो वो है मित्रों गन्ना, तिलहन, कपास। इसका ऑप्शन सी राइट है। तो मित्रों कपास के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है, तो याद रख सकते हो। और राजस्थान में अमेरिकन कपास श्रीगंगानगर जिले में उगाई जाती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान में लोकसभा क्षेत्रों की संख्या क्या है? मित्रों लोकसभा क्षेत्रों की संख्या क्या है राजस्थान में? तो ये है मित्रों 25, इसका ऑप्शन बी राइट है। और 200 विधानसभा क्षेत्र हैं राजस्थान में और 10 राज्यसभा सीटें हैं। 25 लोकसभा सीटें, 10 राज्यसभा सीटें और 200 विधानसभा सीटें। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दस क्वेश्चन नंबर 10 मित्रों हमीर रासो किस भाषा का ग्रंथ है? हमीर रासो किस भाषा का ग्रंथ है? तो यह है मित्रों संस्कृत भाषा का ग्रंथ, इसका ऑप्शन सी राइट है। इसके लेखक है मित्रों सारंगधर या जोधराज। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 11 है, बागड़ी बोली किस जिले में बोली जाती है? तो ये बागड़ी भाषा है या बोली है जो किस जिले में बोली जाती है? तो यह बोली जाती है मित्रों डूंगरपुर जिले में, जिसे कहा जाता है मित्रों डूंगरपुर जिले के अंदर बागड़ के अंतर्गत डूंगरपुर जिला आता है और वहाँ बोली जाती है बागड़ी बोली। तो इसका ऑप्शन डी राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मेवाड़ प्रजामंडल के संस्थापक सभापति थे। तो मित्रों मेवाड़ प्रजामंडल के संस्थापक सभापति थे, तो ये थे मित्रों माणिक्यलाल वर्मा। कौन थे? माणिक्यलाल वर्मा। इसका ऑप्शन सी राइट है। तो इसकी स्थापना हुई मित्रों 24 अप्रैल 1938 में। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना 24 अप्रैल 1938 में माणिक्यलाल वर्मा द्वारा की गई थी। और बलवंत राय मेहता इसके मित्रों क्या थे? अध्यक्ष थे। बलवंत सिंह मेहता इसके अध्यक्ष थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चेतावनी राचुंगटिया के लेखक कौन है? मित्रों चेतावनी राचुंगटिया के लेखक कौन है? जो कि मित्रों मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को अंग्रेज दरबार दिल्ली से जाने के लिए लिखे गए तेरह सोरठ थे। ये किसके द्वारा लिखे गए थे? तो ये लिखे गए थे मित्रों केसरी सिंह बारहठ के द्वारा। किसके द्वारा? केसरी सिंह बारहठ के द्वारा। इसका ऑप्शन सी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान केसरी किसे कहा जाता है? मित्रों राजस्थान केसरी किसे कहा जाता है? तो ये केसरी उपाधि या किसका उपनाम है? तो यह है मित्रों केसरी सिंह बारहठ का। इसका ऑप्शन ए राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
किन्होंने महाराणा प्रताप के जीवन पर प्रताप चरित्र लिखा है मित्रों? तो प्रताप चरित्र किन की बुक है? तो ये है मित्रों केसरी सिंह बारहठ की। किन की मित्रों? केसरी सिंह बारहठ की। और प्रताप चित्र महाराणा प्रताप से रिलेटिव है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्वामी गोपालदास किस जिले से संबंधित हैं? तो मित्रों स्वामी गोपालदास का संबंध किस जिले से है? तो इसका ऑप्शन सी राइट है, चूरू जिले से संबंधित है स्वामी गोपालदास। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री कौन थे? तो मित्रों किस संघ के प्रधानमंत्री? मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री पूछा गया तो इसमें तो इसके प्रधानमंत्री थे मित्रों शोभाराम शोभालाल कुमावत। इसके प्रधानमंत्री थे शोभालाल कुमावत। इसका ऑप्शन बी राइट है। और उदयभान सिंह हैं, इसके थे मित्रों राज प्रमुख जो कि धौलपुर से संबंधित थे। ये शोभालाल कुमावत अलवर से संबंधित थे। ये मत्स्य नाम के एम मुंशी के कहने पर दिया गया था और इसकी स्थापना मित्रों 8 मार्च 1948 को की गई थी। 8 मार्च 1948 को की गई थी। उद्घाटन मित्रों एन वी गाडगिल के द्वारा किया गया, नरहरि विष्णु गाडगिल के द्वारा। तो याद रख सकते हो राजधानी अलवर को बनाया गया था। इसमें चार जिले आते हैं, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और आज़ादी के दीवाने पुस्तक के लेखक कौन थे? तो मित्रों आज़ादी के दीवाने पुस्तक के लेखक थे सागरमल गोपा। तो याद रख सकते हो इसका ऑप्शन बी राइट है। और जैसलमेर में गुंडा राज पुस्तक के लेखक भी सागरमल गोपा हैं। इन्हें मित्रों यातना देकर जेल में जिंदा जला दिया गया था। किस जेल में इनको जिंदा जलाया गया था? इसका जवाब भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित है मित्रों, बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित है। तो इससे संबंधित है नानाजी पटेल और ठाकरी पटेल। मित्रों ये दोनों है ना संबंधित है, नानाजी पटेल व ठाकरी पटेल दोनों ही बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित है। इसका ऑप्शन सी राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रूपाजी और कृपाजी धाकड़ किस किसान आंदोलन से संबंधित थे? तो मित्रों रूपाजी व कृपाजी किसान किसान थे, वो किस किसान आंदोलन से संबंधित थे? तो वो थे मित्रों बेगू किसान आंदोलन से। तो मित्रों बेगू किसान आंदोलन में धाकड़ जाति के लोगों ने सर्वाधिक भाग लिया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी बकरी की नस्ल है? तो इसमें पूछा गया है बकरी की नस्ल है, तो इनमें से बकरी की नस्ल कौन सी है? तो मारवाड़ी है। मालवी व गिर मित्रों गाय की नस्ल है, गोवंश है। क्या मित्रों? गोवंश। और पुगल भेड़ की नस्ल है। यह मित्रों गिर को कहते, गिर को रेंडा और अजमेरी भी कहते हैं, याद रखना, गिर के और उपनाम दो। बाईस नंबर क्वेश्चन, तीस वर्ष से अधिक समय अवधि की औसत वायुमंडलीय दशाओं को कहते हैं। तो तीस वर्ष से अधिक जो औसत वायुमंडलीय दशाएं या हवाएं होती है उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है मित्रों जलवायु। क्या कहा जाता है? जलवायु। इसका ऑप्शन बी राइट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के कौन से जिले में 2015-16 में मक्का की सर्वाधिक उत्पादकता रही? तो ये मित्रों प्रति हेक्टेयर में बताना आपको। 2015-16 में मक्के की सर्वाधिक उत्पादकता रही तो किस जिले में रही थी? तो यह रही थी बूंदी में। इसका बी ऑप्शन राइट है, बूंदी जिले में सर्वाधिक 2015-16 में मक्का उगाया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ओजोन दिवस मनाया जाता है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। इसका ऑप्शन सी राइट है, 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा शहर शुगर मिल से होने वाले प्रदूषण से ग्रसित है? शुगर मिल से होने वाले प्रदूषण से ग्रसित है मित्रों, तो कौन सा जिला प्रसिद्ध है? आज का अंतिम क्वेश्चन है। तो यह संबंधित है श्री गंगानगर, इसका बी ऑप्शन स्थित है। तो गंगानगर में कमीनपुरा में शुगर मिल स्थित है। तो ये थे मित्रों मोस्ट इंपोर्टेंट 25 क्वेश्चन। इनमें से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने मित्रों के साथ साथ शेयर कर दीजिए। चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के मित्रों, लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसकी ओर। तो लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा गया था डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? तो डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? तो मित्रों डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना की थी भोगीलाल पांड्या ने। इसका ऑप्शन बी राइट था। चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के और क्वेश्चन ऑफ द डे है मित्रों, राजस्थान का पहला रोपवे किस जिले में स्थित, किस जिले में है? मित्रों राजस्थान का पहला रोपवे किस जिले में है? तो जालोर, कोटा, सीकर, हनुमानगढ़, इनमें से किस जिले में है? उसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है। तो कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।